यूपी के प्रियाग राज में हुए अतीक एहमद और उसके भाई अश्रफ की हत्या के बाद यूपी पुलिस अलर्ट पर है शांती वेवस्था बनी रहने के लिए पूरी यूपी में धारा 144 लागू कर दी गई है प्रशाशन और पुलिस अधिकारी हर जिले और हर शेत्र में नजर बनाई हुए है अतीक एहमद और अश्रफ एहमद की हत्या का असर बागेश्वर धाम के पीठा धेश्वर धीरेंदर शास्त्री की कानपुर देहात में होने वाली हनमन्त कता पर भी पढ़ गया है आपको बता दें कि अतीक अश्रफ हत्याकांड के चलते कानपुर देहात जिला प्रशाशन ने धेरेंदर शास्त्री के होने वाले कारिक्रम को इस्तहगित कर दिया था गौरतलब है कि धिरेंदर शास्त्री के कथा कारिक्रम में लाखों लोगों की भीड एकठा होती है इस बार सबसे खास बात यह है कि खुद धिरेंदर शास्त्री ने भी प्रशाशन के सांती विवस्ता बनने के प्रयास में अपनी कथा कीतिती को आगे बढ़ा दिया है धेरेंद्र कृष्ण शास्त्री ने अपने बागेश्वर धाम सरकार के ओफिशिल ट्विटर पर वीडियो के माध्यम से यूपी में कानून विवस्ता सुचारू रखने को अपनी कथा इस्तगित करने का फैसला किया है बागेश्वरधाम सरकार के ओफिश्यल ट्विटर एकाउंट पर धिरेंद्र कृष्ण शास्त्री ने वीडियो जारी करते हुए कहा कि अभी जो हालात यूपी में हुए हैं उसे देखते हुए कथा को आने वाले समय तक के लिए इस्थगित कर दिया गया है देरेंद्र शास्त्री ने आगे कहा कि यूपी में धारा 144 लागू है ऐसे में 17 अपरेल से 21 अपरेल तक होने वाली कथा अभी के लिए इस्थगित कर दी गई है लेकिन सही समय आने पर कथा का आयोजन किया जाएगा आपको यहां हम बताना चाहेंगे कि कानपूर दिहात के शिवली तहसील के मैथा छेत्र के पवन तने आश्रा में 17 अपरेल से लेकर 21 अपरेल तक हनमन्त कथा का आयोजन किया जाना था कथा करने के लिए बागेश्वर धाम के पीठा धेश्वर धिरेंद्र कृष्ण शास्त्री आने वाले थे इस कारिक्रम के तयारियां काफी दिन पहले से ही शुरू हो गई थी कारिक्रम को आयोजित करने के लिए जिरा प्रसाशन से आयोजोकों को परमिशन भी मिल गई थी धिरेंद्र शास्त्री के कारिक्रम को लेकर तैयारियां जोरो पर थी इसी बीच शनिवार रात को माफिया अतिक और उसके भाई अश्रफ की गोली मार कर हत्या कर दी गई इस सत्यकांट के बाद पूरे प्रदेश में धार 144 लागू कर दिया गया और पुलिस पूरी तरह से मुस्तेधी पर आ गई और इसी के कारण धिरेंद कृष्ण शास्त्री का कारिक्रम भी इस्थगित कर दिया गया